क्या कोई आश्रम में ऐसी बाते फैला रहा है? हाँ? कि सद्गुरू आपका ध्यान रखेंगे चिंता ना करो चिंता ना करो? आप बस होते रहें? अगर आप भगवान से ओवर टाइम करवाते हैं, तो वो भी एक दिन आप पर ऐसा निकालेंगे कि आपको हर चीज के लिए पचता आना पड़ेगा और ये मुझ पर भी लागू होता है सौदेबाज लोग अलग तरह के होते हैं भक्त अलग होते हैं अगर आप में वैसी भागीदारी है तो कृपा के जरने भहेंगे ना कि बूंद बूंद भक्ती का मतलब ये नहीं कि देवी आपके काम करेंगी ये सद्गुरु करेंगे ये बकवास आपको किसने बताई क्या कोई आश्रम में ये सब फैला रहा है अरे सद्गुरु आपका खयाल रखेंगे चिंता ना करें चिंता ना करें आप बस होते रहिए सद्गुरु जागेंगे और आपके लिए साथ ना करेंगे ऐसी बातों की वज़ा से ये देश जो एक समय में अध्यात्मिक प्रक्रिया का एक जबरदस्त उधारन था वो भाग्यवादी और खुद के खिलाफ हो गया है इस शिक्षा के कारण चिंता ना करें चिंता ना करें भगवान आपका ख्याल रखेंगे कुछ साल पहले कोई मौरिशिया से आया था लगभग पच्चेस सताइस साल पहले तो ये तामिर्ड लोग हैं जो तीन पीड़ी पहले वहाँ गए थे ये वाली पीड़ी कभी भारत नहीं आई थी अब वे कोई उद्धोग चला रहे हैं और वे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं वगेरा तो अब उन्होंने अपनी जड़ों का अनुभव करने के लिए तमिल नाडू आने का फैसला किया आज भी वे अपनी ही तरहे की तमिल बोलते हैं तो वे चेन नहीं आए और वहां से वे कुछ मंदिरों में गए और वे चेन नहीं से कोईमबटूर वापिस जा रहे थे तो वे यहां आए और स्वभाविक रूप से हमें दिल्चस्पी थी आपको कैसा लगा क्यूंकि तीन पीडियों के बाद आप वापिस आ रहे हैं अपने पूरवजों की धर्ती पर कैसा लग रहा है एक बात उन्होंने ये कही ऐसा लगता है कि भारत में भगवान ओवर टाइम काम कर रहे है क्यूं? क्या हुआ? वे कहते हैं हम गाड़ी चला रहे हैं बच्चे आकर पहियों के नीचे गरना चाहते हैं पर किसी तरह वे बच जाते है कोई ऐसे ही घुश जाता है मरना चाहता है पर किसी तरह बच जाता है तो जब इसे देखते हैं तो लगता है भगवान वाकई यहां ओवर टाइम काम करते होंगे अगर आप भगवान से ओवर टाइम काम करवाते हैं तो वे भी एक दिन आप पर ऐसा निकालेंगे कि आपको हर चीज के लिए पच्चताना पड़ेगा यह मुझ पर भी लागू होता है तो भक्ति इसका अर्थ है संपूर्ण भागिदारी ना कि सद्गुरू मैं आपका भक्त हूँ क्या आप मेरे लिए सब कुछ करेंगे मैं क्यों करूंगा भक्ति का अर्थ है आपकी तरफ से पूरी भागिदारी जब कोई भागिदारी नहीं होती तब आप बस सामाजिक रूप से सही चीजे करते हैं आप में से कुछ वो भी नहीं करते पर जादतर लोग बस वो काम करते हैं जो उनके हिसाब से शिष्टाचार है या जो बस उनकी ड्यूटी है पर जब आपके अंदर किसी चीज के प्रती प्रेम या भक्ति की गहरी भावना होगी सिर्फ तब ही आप वो सब कुछ करेंगे जो आप कर सकते हैं मैं कह रहा हूँ कि जीवन के हर पल में अगर आप वो सब नहीं कर रहे हैं पूछ रहा हूँ आप अपनी कब्रे से काम करना चाहते हैं आपके जीवन के हर पल में क्या ये महत्वपूर्ण नहीं है कि आप वो सब कुछ करें जो आप कर सकते हैं इसी गहरी भागिदारी को भक्ति कहते हैं भक्ति कोई सौदा नहीं है सद्गुरू मैं आपके प्रती बहुत समर्पित रहा हूँ पर आपने मेरे साथ कुछ नहीं किया मुझे आपके साथ कुछ करना ही नहीं था सौदे बाज लोग अलग तरहे के होते हैं भक्त अलग तरहे के होते हैं मेरे साथ कुछ होने ना होनी की जरूरत नहीं है, मैं खुद को इसमें जोंग दूँगा, यही भक्ती है, बस इस उमीद से अजादी मिलना कि मुझे क्या मिलना चाहिए, मुझे क्या मिलेगा, अगर आप बस इस से मुक्त हो जाएं, तो आपका जीवन एक धन्य जीवन है, ब तो आपका जीवन बहुत ही धन्य जीवन है, हम ईशा में यही दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, कि हजारों लोग ऐसे ही पागलों की तरह काम कर रहे हैं, बाहर से वे वैसे दिखते हैं, पर वे शान्त, चैन से हैं, वे अपनी आखे बंद करते हैं, तो दुनिया गायब हो हो जाती है, हाँ, और उन्होंने अपने जीवन में बस एक चमतकार ही हासल किया है, कि उनके दिमाग से मुझे क्या मिलेगा निकल गया है, आपको बस इतना ही करना है, भक्तिकार्थ बस यही है, आप उमीद के दर्द से मुक्त हो गए हैं, कुछ भी हो जाए, मैं ठीक ही क्या बहतर है, आप जो चाहते हैं वो हुआ, ये बहतर है, या कुछ भी हो, आप ठीक हैं, ये बहतर है, बात बस यही है, पर जब आप ऐसे हो जाते हैं, जब आपका अपना कोई भी स्वार्थ नहीं होता, तब आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे, एक इनसान बस यही कर सकता है, और जब आपको ये चिंता नहीं होती, कि आपको क्या मिलेगा, तो क्रिपा आप तक पहुँच पाती है, क्योंकि आप हिसाब ना लगाएं, सद्गुरू, तीन मिनिट तक मैंने ये नहीं सोचा कि मुझे क्या मिलेगा, मुझे कितनी क्रिपा मिल जाएगी? वाकई तीन मिनिट, मैंने सोचा ही नहीं कि मुझे क्या मिलेगा, मैंने बस काम किया, मुझे कितनी क्रिपा मिल जाएगी? आपकी जगह बाजार में हैं, जीवन में नहीं है, इस जीवन में पाने के लिए कुछ नहीं है, तरीका कोई भी हो, चाहे कोई आपको अच्छे से दफन करे, या लोग आपको यूँ ही फेक दें, वैसे भी आप प्रित्वी का एक हिस्सा बन जाएंगे, अलो? समस्या क्या है? कोई हमेशा अंदार अंतिम संस्कार दे, ठीक है, किसी ने हमारे शरीर को कहीं फेक दिया, क्या बड़ी बात है मैं पूछता हूँ, जो भी हो, वैसे भी अब धर्ती का ही एक हिस्सा है, अगर आप ऐसी भागिदारी दिखाते हैं, कि आप यहां मौजूद ह कुछ ढोते हुए कहीं जाना चाहते हैं, तो आप अपना जीवन बरबाद कर देंगे, चीज़ें आपके आसपास खुद को व्यवस्थित कर लेती हैं, अगर आप अपने जीवन में कुछ महत्वपूंड कर रहे हैं, तो चीज़ें आपके चारो और अपने आप द्रिप्तित हो जाएंगी, कुछ मात्रा में आराम वगरां आएंगे, पर, आप ढूंड कै रहे हैं, क्या आप आराम ढूंड रहे हैं, या फिर तृप्ति, ये आपको तै करना होगा, अगर आप जीवन में तृप्ति खोज रहे हैं, तो भागिदारी ज़रूरी है, भक्ती का अर्थ है बस बिना किसी सवाल के बेधड़क भागिदारी भक्ती बस यही है संपूर्ण भागिदारी अपना सब कुछ जोंग देना अगर आप में वैसी भागिदारी है तो कृपा के जहरने बहेंगे ना की बूंद बूंद एक बार आपको ऐसी कृपा मिल गई आपका जीवन त्रिप्त हो जाएगा किस तरीके से कैसे आपको हिसाब लगाने की जरूरत नहीं है अगर आपका शरीर मन और उर्जा रुकावट नहीं है और कृपा आप तक पहुँच रही है तो आपको परिशान होने की जरूरत नहीं ह कि इस जीवन का क्या होगा जो भी होगा सबसे अद्भुत चीज़े होगी बस इतना ही है